Hello everyone, welcome to my channel English Learning. So guys, today we are going to do poem The Fieldmouse. सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये पोयम नहीं होता है, इसकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो पोम होती है, ठीक है। और ये roots and wings जो हमारी बुक है सेवन्थ क्लास की, उससे है ये poem The Fieldmouse. Fieldmouse यानी जो माउस खेत में रहता है, यहाँ पे उसकी बात हो रही है। So let's start. Where the acorn tumbles down, where the ash tree sheds its berry. Acorn क्या होता है? जो ओक ट्री, ओक ट्री तो आप सब जानते होंगे, एक ट्री होता है बहुत लंबा पतला सा, तो उसके फ्रूट को हम क्या कहते हैं? अकोन। टम्बल्स नीचे गिरना, रोल करते हुए गोल गोल घूमकर नीचे गिरना। Where the acorn tumbles down, where the ash tree sheds its berry. जहाँ पे अकोन यानी ओक फ्रूट गिरता है और जहाँ पे ash tree sheds it its berry, तो ऐश का जो ट्री है उसकी बेरी है, जो फ्रूट्स है वो शेड करता है, झाड़ता है। With your fur so soft and brown, with your eye so round and merry. आपका जो फर है, आपका कौन? Fieldmouse से कह रहा है पोएट, पोएट है हमारा यहाँ पे Cecil Frances Alexander. तो वो Fieldmouse को क्या कह रहा है कि तुम्हारा फर कैसा है? Soft and brown and eyes so round and merry. तो क्वेश्चन क्या फ्रेम हो सकता है यहाँ पे कि how is the fur of the fieldmouse and how are the eyes of the fieldmouse. So fur is soft and brown and the eyes are round and merry, यानी बहुत ही खुश, जो मैरी होता है खुशी, राउंड गोल गोल। Scarcely moving the long grass, fieldmouse I can see you pass, कि तुम कभी कभी ही लॉन्ग ग्रास में हमें दिखते हो। Fieldmouse I can see you pass, लेकिन मैं तुम्हें यहाँ से पास होते हुए, यहाँ से गुजरते हुए देख सकता हूँ। So in the first stanza what the poet is saying that where do you found fieldmouse, कहाँ मिलते हो तुम? जहाँ पे अकोन जो टम्बल्स डाउन होते हैं, अकोन के जो फ्रूट है वो गिरते हैं, एश ट्री जहाँ पे अपनी बेरीज देता है, तुम्हारा फर सॉफ्ट है, आईज राउंड एंड मैरी है, और तुम कभी कभी लॉन्ग ग्रास में मूव करते हुए दिखते हो और मैं तुम्हें देख सकता हूँ। Let's move to second para. Little thing in what dark den lie you all the winter sleeping. Dark den किसको कह रहा है? जहाँ पे वो रहता है। लिटिल थिंग किसको कह रहा है? Fieldmouse को, ठीक है। Lie you all the winter sleeping, और पूरा विंटर वो क्या करता है? Fieldmouse सोता है। Till warm weather comes again then once more I see you peeping, कि जब तक दोबारा वार्म वेदर, गर्म वेदर दोबारा आता है, then once more I see you peeping, कि मैं तुम्हें फिर से वार्म वेदर में पीपिंग, पीपिंग होता है झांकते हुए मैं तुम्हें देख सकता हूँ। Because जो माउस है वो विंटर में स्लीप करता है, जब वार्म वेदर होता है फिर से हम उसे देख सकते हैं।
Round about the tall tree roots nibbling at their fallen fruits. तो कहाँ राउंड राउंड घूमता है वो? टॉल ट्री roots, जो लंबा सा पेड़ होता है उसकी roots जहाँ पे होती हैं तो उसके चारों ओर राउंड राउंड घूमता है। Nibbling at their fallen fruits, nibbling होता है कुतरना, ठीक है, छोटी छोटी बाइट से काटना, ठीक है। तो Fieldmouse क्या है, वो कुतरता है किस चीज को? फॉलन फ्रूट्स, जो उस पेड़ के फ्रूट्स गिरे हुए होते हैं वो उसको निबल करता है। So here you can see in the picture field mouse are field mice are there and they are nibbling the fruits, and this is a tall tree. Okay, let's move to third para. Fieldmouse, field mouse, do not go where the farmer stacks his treasure. देखो क्या कह रहा है पोएट कि do not go, तुम वहां मत जाओ, कहाँ? जहां फार्मर ने अपना ट्रेजर इकट्ठा किया हुआ है, स्टैक किया हुआ होता है। स्टैक होता है इकट्ठा करना। अब फार्मर का ट्रेजर ऐसा नहीं, ट्रेजर क्या होता है? धन। अब धन का मतलब ये थोड़ी है कि सोना चांदी उसने इकट्ठा किया है, नो, यहाँ पे किस चीज की बात हो रही है कि भाई फार्मर ने अपने फील्ड में जो क्रॉप्स उगाई है वो तो उसका धन ही है, उसी से उससे को कमाई होने वाली तो उसका धन ही होता है ना। तो क्या करा कि तुम वहां पे मत जाओ, क्यों? क्योंकि Fieldmouse क्या करता है, फार्मर के फील्ड में जाके उसकी क्रॉप्स को खाता है, जिससे फार्मर को बहुत ज्यादा नुकसान होता है। Poet is saying कि do not go there where the farmer stacks his treasure. Find the nut that falls below. जो नट नीचे गिर जाते तुम उनको ढूंढो। Eat the acorn at your pleasure, कि तुम अकोन, जो ओक ट्री का जो फ्रूट है अकोन, उसको तुम खाओ, एट योर प्लेजर, तुम्हें खुशी मिलेगी, अच्छा मजा आएगा। But you must not steal the grain, लेकिन ग्रेन होता है अनाज, जो फार्मर ने अपने फील्ड में उगाया हुआ है, तुम उसे स्टील मत करो, चुराओ मत। He has stacked with so much pain. Stacked होता है इकट्ठा करना, मच पेन, पेन मतलब यहाँ पे हार्ड वर्क, जो मेहनत उसने अपने खेत में उसको, अपने ट्रेजर को, अपनी क्रॉप को इकट्ठा करने में करी है, वो तुम मत स्टील करो, चुराओ, ठीक है। तो इस स्टेंजा में हम देख लेते हैं एक बार कौन से हमारे वर्ड्स हैं। स्टैक्स होता है कलेक्ट करना, ट्रेजर जो हमारा धन है उसे कह रहा है, अकोन ओक ट्री का जो फ्रूट है, प्लेजर होता है खुशी, आनंद आए, स्टील होता है चुराना, स्टैक्ड अगेन इकट्ठा करना, पेन, पेन यहाँ पे हार्ड वर्क को बोला गया है। Last stanza, make your hole where mosses spring underneath the tall oak's shadow. अपना होल तुम कहाँ बनाओ? मोसिस स्प्रिंग, जो सॉफ्ट सॉफ्ट मिट्टी होती है स्प्रिंग के टाइम में तुम अपना वहां पे बनाओ। पेड़ के नीचे जो सॉफ्ट, अ, सोइल होती है वहां पे तुम अपना होल बनाओ, अपना घर बनाओ। Underneath the tall oak's shadow, underneath यानी नीचे, टोल बड़ा, ओक की शेडो, ओक के पेड़ के नीचे जो शेडो होती है, जो ओक का टोल ट्री होता है उसके जो शेडो होती है वहां पे तुम अपना होल बनाओ। आपको पता है ना जो माउस होता है होल में रहता है, ठीक है।
Pretty quiet harmless thing, play about the sunny meadow, कि भाई तुम वहाँ होल में रहोगे, क्वाइट हार्मलेस, वहाँ पे नुकसान नहीं होता है। Play about the sunny meadow, meadow होता है खेत, जो वहाँ पे खेत है वहाँ पे तुम खेल सकते हो। Keep away from corn and mouse, कि भाई कहाँ, कोन एंड हाउस, तुम किससे दूर रहना, हाउस से, घर से, और कोन जो उसने क्रॉप उगाई हुई है कोन की, ठीक है, मक्का जिसे हम कहते हैं, तुम उससे दूर रहना। None will harm you little mouse, तुम्हें वहां पे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। So it is a very beautiful poem. कितना अच्छा पोइट ने रिक्वेस्ट किया है कि भाई Fieldmouse तुम खेत में मत जाओ, तुम वहां रहो जहां तुम्हें रहना चाहिए, मोसी स्प्रिंग में अपना होल बनाओ, ठीक है। Keep away from corn and house, घर से और कोन से दूर रहो, तो वहां तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। So student, this is a very beautiful poem written by Cecil Frances Alexander. I hope you have understood it. बहुत ही जल्द हम इसके क्वेश्चन आंसर की वीडियो बनाएंगे। सो, अगर वीडियो पसंद आई लाइक करिए, शेयर करिए and subscribe my channel. Thank you.